मानसून के सीजन में जहां बारिश अपना कहर बरपा रही है और प्रशासन की तरफ से लोगों से अपील की जा रही है कि लोग बारिश के दौर में कहीं आने जाने की जहमत ना उठाए, लेकिन Chamba जिला के अंतर्गत आने वाले चरोडी पंचायत का खालगो गांव पीडब्ल्यूडी विभाग और सरकार की अनदेखी का शिकार हो रहा है। देखिए रिपोर्ट।
इस गांव के ऊपर से प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत सड़क का निर्माण कार्य करीब दो साल से शुरू हुआ है, लेकिन गांव के ऊपर से लैंडस्लाइड होने से गांव वालों का जीना दूभर हो गया है। गांव वालों ने इसकी शिकायत मुख्यमंत्री हेल्पलाइन में भी की थी। उसके बाद भी विभाग के कुछ लोग आए थे और गांव वालों को आश्वासन दिया था कि हाँ जल्द इस समस्या का समाधान करवाया जाएगा, लेकिन एक साल बीत जाने के बाद भी गांव के लोग डर के साए में जीने को मजबूर हैं। आज सुबह एक बार फिर यहां भारी लैंडस्लाइड हो गया है, जिसके चलते बड़े-बड़े पत्थर गांव वालों के घरों पर गिरे हैं। वहीं हैरानी की बात यह है कि पीडब्ल्यूडी विभाग इस गांव को मौत के मुंह में क्यों डालना चाहता है।
बीस जुलाई 2021 को ये जो है घारा पड़ा इस गांव में। गांव का नाम खलोग है, जो कि प्रधानमंत्री की तरफ से ये सड़क चली हुई थी, जिससे घारा ये पड़ने के कारण से अभी तक कोई डिपार्टमेंट ने यहाँ पे नज़र नहीं मारी। हमने कई बार ग्यारह सौ पे कॉल की है और यहाँ पे दो दर्जन परिवार रहता, दो ढाई सौ की आबादी है, जो कि रात को जब सुबह चार बजे यहाँ घारा पड़ा तो रात को बच्चे लेकर हम गांव से भाग चुके लोग, जो कि यहाँ नीचे तक सभी खतरा है, जो दो तीन मकान पर अभी पत्थर पड़ चुके हैं। और जब के विभाग के पास हमने कई शिकायतें कर चुके हैं अभी तक, विभाग ने इसमें कोई भी, हाँ कोई भी इसमें विभाग ने नज़र नहीं डाली, देखकर अनदेखा कर दिया। एक दो बार यहाँ पे एस डी ओ राणा साहब तीसा से आए हुए थे, उन्होंने बोला था जी हम इसको उखाड़ देंगे, उन्होंने भी अभी तक कोई विभाग को नहीं भेजा, न जे आया यहाँ पे। अभी हमने फ़ोन किया कहीं पी डब्ल्यू विभाग को, तो एक दो आदमी पी डब्ल्यू के भेज दिए उन्होंने, तो और घारा चलाने की कोशिश कर रहे हैं और बंद करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। देख लो जनाब, हमारे फसल नष्ट हो चुकी है, हमारे पत्थर देख लो हमारे गांव पर पड़ चुके हैं, और खुद आकर देख लो, डिपार्टमेंट मौका करे है यहाँ आने का।
क्लेल टू जुंगरार, इसमें जो क्रेट का काम हुआ था खलो के ऊपर, हमारे गांव के ऊपर, तो जनाब पिछले साल 20 जुलाई 2021 को हमारे यहाँ एक साइड टूटी हुई थी क्रेटों की, उसमें हमने शिकायत की, डिपार्टमेंट को बताया, साथ में पीडब्ल्यूडी को भी बताया और ग्यारह सौ नंबर पे हमने कॉल किया। उन्होंने आश्वासन दिया कि हम इसको उखाड़ लेंगे। जनाब फिर उन्होंने कहा कि हम मार्च में इसको बिल्कुल निकाल लेंगे, तब तक नहीं आया। पूरा एक वर्ष हो गया। आज 20 जुलाई 2022 को जो है पूरा स्लाइड हुआ रात को चार बजे, और पूरा बिल्कुल हमारी ज़िंदगी जो है नरक बनी हुई है। पूरे पूरा जो गांव है, जितने भी परिवार है, यहाँ खतरे से बाहर नहीं है, और जो फसल है पूरी नष्ट हो चुकी है हमारी। और गांव पे जो पत्थर पड़े हैं रात को चार बजे, और ये आपके आपके सामने आपने खुद देखे हैं। ठीक है अच्छा छोटे छोटे बच्चे हैं, रात को कहाँ जाएंगे? तो ये ऐसी समस्या हमारी। और जो डिपार्टमेंट है बिल्कुल अनदेखा कर रहा है इसको। कई शिकायतें की हमने, कई बार डिपार्टमेंट को बोला है और बिल्कुल डिपार्टमेंट जो है नज़रअंदाज कर रहा है इस चीज़ को। सर, सरकार से हम तो यही रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें बचाओ, जिस भी लिहाज से हो सके हमें बचाओ। शुरू में भी हमने ग्यारह सौ नब्बे रुपये जब हमने कॉल की थी तो हमने अपने खुद बचाव के लिए ही बोला था, जो अभी तक नहीं हुआ। पूरा एक वर्ष हो गया। 20 जुलाई 2021 से लेकर आज 20 जुलाई 2022 को सुबह चार बजे हमारे यहाँ जो है ये स्लाइड हुआ है पूरा, जो भी क्रिएट वर्क था पूरा स्लाइड हुआ है। पूरा एक साल हुआ इसको। और हमने बीच में कई बार बोला इनको कि इनको उखाड़ो, इनका करो, और अभी तक कुछ नहीं हुआ है जनाब। हमारी जो ज़िंदगी है ये पूरी नर्क बनी हुई है। उन्होंने उसके बारे में बोला, इन्होंने कहा कि ये एस डी ओ और एक्सी ने कहा कि हम मार्च में इसको निकाल देंगे। तो जनाब आप तो जुलाई 2000 काम कर देंगे ऐसा उन्होंने कहा था, और अभी तक कुछ नहीं हुआ है।
हज़ार बीस से लेकर जो ये घारा चला हुआ है, एक साल हो गया इस घारे को चलते हुए। जितने भी क्रेट फंसे हुए थे इनको सरकार ने अभी तक उखाड़ा नहीं। ये बिल्कुल आने के लिए तैयार थे एक साल से, लेकिन पी पी डब्ल्यू विभाग ने इस पर कोई भाग नहीं लिया। और जब भी आते मौके पर आकर यूं कहते थे कि हाँ हाँ हम निकालेंगे निकालेंगे, इनको करेंगे, जब गर्मी पड़ेगी आगे तो गर्मियों में हम इसका काम लगाएंगे, उठाएंगे उठाएंगे। पिछले साल जितनी फसलें नष्ट हुई हमारी तबाह हो गई, और इस साल भी देख लो कितनी फसलें तबाह और नष्ट हो गई। और मकानों का हाल देख लो, मकानों के अंदर गौशाला है, गौशाले के ऊपर आकर पत्थर गिरे इतने इतने बड़े बड़े आकर, और गौशालों की जो कड़ियां हैं वो टूट गई है, और दो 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 घरों के ऊपर पत्थर पड़ गए। और छोटे छोटे बच्चों को लेकर बारिश का भी ऊपर से जोर, घारे का भी ऊपर से जोर, और बच्चे अपने अपने घरों में जैसे सोए थे, बच्चों को उठाकर बड़ी मुश्किल से हमने मकानों को छोड़कर दूर खेतों की तरफ भाग गए, और ऊपर से आकर स्लाइडिंग हो गई। अभी तक पीडब्ल्यू विभाग जो है इस पर नज़र नहीं दे रहा है। क्यों नहीं दे रहा है? ठेकेदार को कहना है कि काम चलाओ, काम करो, तो ठेकेदार कह रहा कि जब पीडब्ल्यू का ऑर्डर होगा हम तब करेंगे काम। और ये स्लाइडिंग हो रही है, फसलें तबाह हो रही है, गांव तबाह हो रहे हैं, और अभी तक पीडब्ल्यू इस पर नज़र ही नहीं डाल रही है। क्या भाई पीडब्ल्यू के पास पैसा नहीं है? क्या हमें नष्ट कराने में पीडब्ल्यू खुश है कि इनकी फसलें तबाह होती रहे हर साल और हम हर साल भागते रहे यहीं से, और इस इस काम के ऊपर नज़र क्यों नहीं डाल रही है सरकार? हमारा सरकार से यही गुजारिश है कि हमारे मका, मकानों को देखो और हमारे बच्चों को देखो, और मकान टूट गए, फसलें तबाह हो गई, चौबीस घंटे हमें खतरा ही है। जैसे भी आसमान से बारिश बरसने लगती है तो हमारी नींद बिल्कुल ख़त्म हो जाती है कि कब पत्थर गिरे, कब आए।